हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मैं dr Lokesh Dave आपको फिर से आपके favourite homeopathic channel health with homeopathy में welcome करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं हैंड सैनिटाइज़र के दुरुपयोग की। जब हैंड सैनिटाइज़र का बहुत बुरी तरह से कोरोना से बचाव को लेकर एक लोगों के मन में जो डर है, उसके कारण लोग जब उसका ओवर यूज़ करते हैं और बहुत मिसयूज़ करते हैं तो उसके कारण कई बार ये होता है कि हाथों में क्रैक्स हो जाते हैं, हमारे हाथों की जो डर्मिस है वो पूरी तरह से डैमेज हो जाती है, उसमें से कई बार ब्लीडिंग होने लगती है। और ऐसे केसेस अब चूँकि एक लंबा फेज़ लगभग छः महीने का गुजरा है और लोग बहुत जो एक प्रॉपर उसका यूज़ नहीं कर पाए, उन्होंने उसको बहुत मिसयूज़ किया, उन लोगों के हाथों में प्रॉब्लम हुई है। और ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जिनको कि होम्योपैथी की हेल्प से बहुत फास्ट ठीक किया गया है। तो ऐसी कौन सी मेडिसिन है, मैं हम लोग आज इस बारे में डिस्कस करेंगे होम्योपैथी में, जो इस तरह के केसेस में हेल्पफुल होती है। मगर उससे पहले मैं आप लोग सबसे निवेदन करना चाहता हूं कि जो एक बहुत हैपहजार्ड मिसयूज़ हो रहा है उसको रोकना है हमको। कोरोना काल है, रिस्क्स हैं, प्रॉब्लम्स हैं, मगर हम आ, हम सोचें कि हम कहीं भी हाथ लगाएं उसके तुरंत बाद अगर हम हैंड सैनिटाइज करें तो वो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है, हमें बहुत ज़्यादा सावधानी। तो सबसे पहले मैं आपको इस बारे में आगाह करना चाहता हूँ और आपको कुछ बेसिक रूल्स बताता हूँ कि हमें सैनिटाइज़र, हैंड सैनिटाइज़र कब यूज़ करना चाहिए और कैसे यूज़ करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम कुछ भी ट्रांजैक्ट कर रहे हैं या यहाँ से उठ के वहाँ गए तो आपने सैनिटाइज़ कर लिया, नहीं। हमको सैनिटाइज़र, जो हैंड सैनिटाइज़र हैं, उनका उपयोग एक बहुत सीमित संख्या में करना है। मोस्टली हमारा ध्यान होना चाहिए हैंड वॉशिंग पर। हैंड वॉशिंग एक ऐसी प्रक्रिया है, अगर हम साबुन से हाथ धोते हैं तो बहुत ज़्यादा नुकसान न होते हुए अगर एक रेगुलर इंटरवल्स पे हम साबुन से हाथ धोंगे धोएंगे तो वो उतना नुकसानदेह नहीं है, खास करके अगर वो मॉइस्चराइज़र युक्त या ग्लिसरीन सोप हो तो ज़्यादा बेटर। और जब हम हैंड सैनिटाइज़र का हैपहजार्डली बहुत ज़्यादा मिसयूज़ करते हैं तो उसमें चूँकि अल्कोहल बेस्ड 95 परसेंट ninety percent plus alcohol है तो वो बार बार उसको हर थोड़ी देर में यूज़ करने से नुकसान होता है हमारी स्किन को। तो जब भी ऐसा हमको लगे कि कहीं ऐसा एक्सपोजर हुआ है या कहीं ऐसी जगह हम एक्सपोज हुए हैं रिस्की जगह पे, तो उसके बाद हैंड सैनिटाइज़र करें। और उसमें भी ये कि अगर आपने मुंह पे मास्क लगाया हुआ है तो अनटिल एंड अनलेस आपका आपका हाथ अगर चेहरे पे नहीं जा रहा है तो आपको उस हैंड सैनिटाइज करने की तुरंत आवश्यकता नहीं है। तो अगर आप, आप किसी आपके रूटीन कार्य में हैं तो उसे निपटा लें, और जब भी मास्क खोलना है या चेहरे पे हाथ ले जाना है किसी कारणवश, उस समय हाथ को या तो सैनिटाइज कर लें या अगर हो सके तो साबुन से धोएं। ठीक है फ्रेंड्स, तो दिस इज़ ये एक बेसिक जानकारी मैंने आपको दी है। इसके बाद हम जब बात करते हैं कि ऐसे केसेस में जब आपने बहुत सारे पेशेंट्स ने मिसयूज़ किया है, तो अगर जब ये मिसयूज़ हो गया है और आपके हाथ में क्रैक्स हो गए हैं और उसमें से ब्लीडिंग भी हो रही है, ईचिंग भी हो रही है और बहुत सारी इस तरह की समस्याएं लेकर पेशेंट आ रहे हैं हमारे पास, तो उसका होम्योपैथी से बहुत अच्छा फास्ट और क्विक रिलीफ कुछ नहीं है। आप सबसे पहला तो ये है कि आपको हाथों को कुछ समय के लिए हैंड सैनिटाइज़र का उपयोग रोक देना चाहिए। इसके बाद आपको जो करना है, होम्योपैथी में एक मेडिसिन है Petroleum. Petroleum की 30 पोटेंसी हम लोगों ने इस केस में दी थी। मैंने जो पेशेंट है इसको 30 पोटेंसी दी थी। Petroleum जो है वो खासकर इंडिकेटेड है for the cracks of hands. अगर उसमें फिशर्स है, उसमें ब्लीडिंग हो रही है, उसमें ईचिंग हो रही है, ये सब जो है ये इंडिकेट करते हैं Petroleum को। तो Petroleum 30 दी गई थी इस केस में। Petroleum 30 के बाद साथ में मैंने biochemic 20 number दिया था, जो कि स्किन कंप्लेंट्स, किसी भी प्रकार की स्किन कंप्लेंट्स के लिए एक बहुत अच्छा सप्लीमेंट है। अगर आप कोई भी स्किन कंप्लेंट्स से गुजर रहे हैं तो biochemic 20 number आप कॉन्कॉमिटेंटली साथ में यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ में लोकल एप्लीकेशन के लिए हमने दिया था silk and stay cream. Silk and stay cream एक एस बी एल का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, जिसमें कैलेंडुला है, एलोवेरा है, and this is very helpful for healing of any kind of skin complaints. बहुत सारे स्किन कंप्लेंट्स में बहुत अच्छा काम करता है। आपकी स्किन को अगर कहीं भी ड्राइनेस है उसे सॉफ्ट रखना है तो silk n stay जो है होम्योपैथी का एस बी एल का, वो बहुत ही यूज़फुल क्रीम लोकल एप्लीकेशन है। तो इस तरह से ये कुछ तीन चार चीज़ें हैं जो हमने इस केस में दी और कई दूसरे भी केसेस इस तरह के, और वो पूरी तरह से ठीक हुए हैं और थैंकफुल हैं होम्योपैथी के। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो अभी के समय में कई लोगों के काम आ सकती है। बहुत से लोग परेशान हैं, हीलिंग में कई कई दिन लग रहे हैं, कई कई महीने लग रहे हैं, मगर होम्योपैथी से बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन में इस तरह के केसेस ठीक होते हैं। So friends, see you soon, मिलते हैं नेक्स्ट वीक। टिल then अपना ध्यान रखें, कोरोना से बचाओ और अपना हाथों का भी बचाओ, अपनी स्किन का भी बचाओ। See you friends, bye bye, take care.